नमस्कार मित्रों, गुरुषी चिंदत चैनल मां पदर्वा बदर्व परम्भुजय गुरुदेव स्पंदी स्री रामसर्मा आचारियना गुरुदेवनी पेनाना पुष्टकना माध्यम थी केटा गंसो आपनी समग सरजु करियो रही होचु। निडासा माते कई रिते उगाड़ियो शाहित्यना अने साम्यकोना प्रचार प्रसार मात्य में मारी पूरी सकती रिती प्रयास करियो चे। गायते नितपव भुमी आवनार पडिजनोंने युक बडिवतन माते गुरुदेवना विचारोनों महत्व अने साहित्यनों प्रचार करवाने रितो समझावतो रही हो। पडिजनों एक ना निगन माते तेमना दन्नों सरजुप्यों करवाने पेलना। तथा पोच्छान आपतो रही हो। गुरुदेवना चिन्तनने तेमनी अपेल तथा संदेशने लोकोनाय संबडावतो तथा वचावतो रही हो। परन्तु मारी अपेक्साप्न माले सपरता न मारी। आवनारावने बेड मा यो गुरुषी ना सप्नने साकार करी सके एवागनान एगनना होता तता अध्योडियोंने हुँ सोत्तो रही हो। परन्तु परिजनोय गुरुदेवना जीवनना चमतकारिक प्रसंगों मा जरस्चे अथ्वातो एगनमा आवुतियों आपवामा के पची बोजन प्रसाद मा दन खर्चवामा जरस्चे आत्माने बोजन करावामा तथा गनान रुपी प्रसाद वेचवामा कोईने खास रस परन्ति एवु लागियों चफरता ना मलवाने काने निरास थाईने एक दिवस आडो पड़ियों त्यारे विचारियों के जीवन मा पंचो तेर वरस्चतों विति गया माला सयोकियों तता साथ्योंने गुरु देवने चादारा प्रमाने कार्य करावामा सफर ना थाई सक्यों चीवननों आउमुलिय समाए एमा जवेर फाई रहियों छे गुरु देवनू साहिते सागरमा डुपके माले तो थोडाक मोती हाथ लागिया ते वाचियों तो माली संकानों समाधान थाईगी उने संतोस थाईओ वाचकोने पन एवोज अनुबह थासे आओ चोई ओगश्ट ओगणिशने योगणशिती ना अखंड जियोती ना पैज नुबर 3849 पड़नू गुरु देवनू चिन्थन में मालों परिवारतों बहु मोटों बनावी दिदो छे परन्तु तेमने केटलिक सामानिय वातों हुँ समझावी शक्यों न थी हुँ तेमना मन पर एविच्छा पाड़ी शक्यों न थी के उतकुष्टा अने आदस्वादी प्रवतियों अपनावी ते पोईपन लित्ते खोटनों सोदों न थी ते प्रक्रिया स्वाथ्चे सुधारचे देर्द जीवन आपेचे दामपत्य प्रेम मा खुबच उलास परी देचे बार को सुष्ण स्कारित बनेचे पैसानित तंगी पड़ती न थी मनों विकारों तता उद्वेगमा बलू पड़तू न थी यस मरेचे साचात तता सज्जन मित्रों मरेचे अने इमनी सातेनी मित्रता टकी रहेचे विजालोकोनी सयोग मरेचे प्रक्तिनों मार्ग मोक्रों बनेचे और सफरतानी सोब थतो न थी मनमा प्रशंस्ता रहेचे आत्म संतोस मरेचे अने इश्वनी क्रुपा तथा सानी दनो निरंतर अनुबो थतो रहेचे आव प्लान विजा पड़ अनेक लाव थाएचे इमा नुक्षान ठोक्त एटलोच छे के पूतानी मूड मानियाताओ अंध पड़ंपराओ अने कूट ते ओ थी पीछों छूटे छे लोग बने मों बड़त्रा अने वास्ना तुरुष्णाना उद्ध निर्ता पाण गटी जाएचे जुष्टता तता अंकार गटी जाएचे आशिवाय विजु कई पाण नुक्सान ततूर नथी लाब एटलो बदो छे के चामनिया मालास महा म पूच्ची जाएचे अने वेक्ति नी तुछता धूर थाई ते लोको नी आखो मां वसी जाएचे जो आटली सामनिया वात अने आ सच्चाई परिजनों नहीं समझावी शक्यों होत तो तेमनी कहवाती आध्यात्मिक पक्त पुजापाठ अने कथा वर्ता सुधी मढ़िया दित न रही होत तेरे जीवन मां वेवार मां पौन स्थान मरियू होत अने तेनू स्वरुप आजना जेवू न रहेत परिजनों धाडिया कत्ता वदारे सुखी अने संतुष्ठ होत अने समाज ने तेमना व्यक्तित्वनी खूब प्रकास अने बर मरिया होत पगवान जाने छे के आ युग्नों गार एकलो गार्ड छे के पचित पड़ी जननों विवेक्त अने सोडिया मरी गया छे अत्वा तो मारी समझावानी सकती एकली बदी ओची छे के तेनों कोई प्रभाव परतो नथी आ त्रण माधी बले कोई परकानर होए अत्वा तो ताने कानर होए ए उपाय तो करोज परशे, पड़ी जनोनी मोत तथा सोकमा डूंबेला छोड़ी शकू नहीं, तेवो भले पोतानी साडी रिख्षतिती बदल गर्व अनुबोता होई, परंतु मारी द्रष्टिये तो आत्मकल्यानी साधना अने लोककल्यानी प्रवडूतिती विमुख वेक्त इनी स्थिती कोब दैयनी अच्छे, माला आ पुल्वजरो तता स्वजनोना उद्दार माटे भगिणत तप करीश, अने उज्जट क्षेत्रमा हडियारी उगारीश, तेवनासी समगर उपन शू सोभित थाई जसे, गुरु देवनाओ उपन विचार वात्तामने समझाय नती, आ पिडातो गुरु देवने पन छे, तेथी दुखी थया आवगर माले एक ज्वात्नों द्यान राकवो जोईये के, आत्म चिंतन, आत्म निरक्षान, आत्म सुद्दार, आत्म निर्मार, अने आत्म विश्वास मां वधारो करीने माला प्रयासों मां क्याई कमी ना रेवा देवी जोई, फार्णी चिंता करियावगर, आज जीवन प्रहत्न करता रेवू, एमाच करी रेयोचु, गुरु देवना दिर्देशनु पालं सर्दा तथा समर्पारती संपना मनयोक गुडवक करी रेयोचु, आज मालु जीवननु लाक्स छे, ये उदेश्य दि गुरु देवना चर्णों मा आज जीवन समयर्पेत करियोँ हतु, तेनी सार्थक ता एमाच छे, इस्च्वार पोताना युदाज एवा मनुस्य पासे एवी आसा राखे छे, के देवो जेवोद जीवन जीवे, पोताना विचारों ने उत्कुष्ट बनावे, और कार्यों आदस्वात नो समावेश करता रहे